NAMASTE and HELLO, मेरा नाम है Sandeep Singh Khichi, I am the founder, CEO and designer at the BAALAMS। जी हाँ, सो आप हमारे जो, अ, वीडियोस है वो बहुत ही लाइक कर रहे हैं, हमें काफ़ी अप्रिसिएशन मिलता है जब वीडियो पे कोई छोटा सा भी कमेंट आता है या लाइक आता है तो बहुत ही आपका एक लाइक हमें बहुत ही मोटिवेटेड फील कराता है। सो मेंस फैशन का जो ये चैनल है इसको हम आगे और ग्रो करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका पूरा सपोर्ट चाहिएगा। सो आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर करना। So welcome to the BAALAMS का नेक्स्ट वीडियो जो कि है व्हाट इज ब्रिजेस। जी हाँ, तो ब्रिजेस, ब्रिजेस क्या होती है? ब्रिजेस भी एक तरह की ट्राउज़र ही होती है। जी हाँ, ये एक ट्राउज़र पैंट ही एक तरह से होती है, बट इसका जो शेप होता है, इसका जो रूपरेखा होती है वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है। और ये, अ, डेवलप कब हुई थी, इसकी हिस्ट्री के बारे में अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले ये डेवलप हुई थी नाइनटीन सेंचुरी के अंदर। सर, अ, जो महाराजा जो थे Jodhpur के हिज हाइनेस महाराजा सर प्रताप सिंह जी, तो उन्होंने मतलब उनको एक तरह से घुड़सवारी का बहुत शौक था, तो ये Jodhpur के अंदर ही ये बनी हुई है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो ब्रिजेस है ये Jodhpur का ही वियर है, यहीं से ही ये इन्वेंट हुआ है। और इन्वेंट भी किया था, अ, जो हिज हाइनेस जो थे महाराजा सर प्रताप सिंह जी, उन्होंने, अ, इसको, अ, इन्वेंट किया था। और उन्होंने इन्वेंट भी क्यों किया था, क्योंकि वही मैं आपको कहता हूँ ना, आविष्कार ही आवश्यकता ही ज-, की जो है वो, अ, जननी है। तो इसीलिए जो है उन्होंने इस चीज़ को इन्वेंट किया, क्योंकि उनको घुड़सवारी हॉर्स राइडिंग बहुत ही पसंद थी। तो वो क्या करते थे ट्राउज़र, क्योंकि पहले जो नाइनटीन सेंचुरी की जब मैं बात कर रहा हूँ उस टाइम ये वियर डेवलप भी नहीं हुआ था, तो उस टाइम उनको लगा कि, अ, जो पैंट्स है वो बहुत ही लूज़ फिटिंग की है, उसको मतलब, अ, अ, हॉर्स राइडिंग करते हैं तो बहुत ही वो पैंट लूज़ है, कभी सैडल के अंदर भी वो आ जाती, मतलब काफ़ी सारी उनको दिक्कतें होती थी। जैसे आज हमको किसी चीज़ के अंदर दिक्कत होती है और हम उस चीज़ को नहीं डेवलप करते हैं, या आपको कोई अपनी पर्सनैलिटी के अंदर कुछ दिक्कत होती है तो हम आपकी पर्सनैलिटी, अ, जो, अ, जो फैब्रिक्स है, जो सिल्वर्ट्स है या जो आपकी जो स्टाइल है उससे आपको पूरा निकाल के देते हैं। वैसे के वैसे उस टाइम भी उन, उन्होंने मतलब ये प्रॉब्लम जो है वो फेस की थी। तो उस टाइम उन्होंने कहा कि मतलब ट्राउज़र बहुत ही मतलब लूज़ लूज़ रहती है, तो उन्होंने क्या किया कि कुछ ऐसा होना चाहिए जो घुटने से नीचे बिल्कुल पैक्ड हो, क्योंकि पहले जो है वो लॉन्ग शूज़ चलते थे, जो हुड जो, अ, जैसे, अ, घुड़सवारी जो होती है, हॉर्स राइडिंग होती है, उसमें आपने देखा होगा जो लॉन्ग शूज़ चलते हैं जो घुटने तक होते हैं। आजकल तो थोड़े मतलब उनकी लेंथ कम हो गई, बट मैं बात कर रहा हूँ इतने पुराने ज़माने की। तो उस टाइम जो है घुटने तक जो है वो, अ, जो शूज़ हुआ करते थे। तो उन्होंने कहा यहाँ तक तो पूरा मतलब पैक होना चाहिए, क्योंकि जो, अ, हॉर्स पे बैठने, जैसे हम लोग बैठते हैं, जब बैठने की जब आप सीटिंग देखेंगे तो मतलब ये जो एरिया होता है घुटने से लेके, अ, पूरा अपना फुट का, वो पूरा का पूरा, अ, फिट होना चाहिए, क्योंकि अगर वो लूज़ होगा तो आपका जो पैर है वो सही से काम नहीं करेगा। तो अगर पैर सही से काम नहीं करेगा तो फिर आपका जो हॉर्स राइडिंग है वो भी मतलब उसकी क्वालिटी निकल के नहीं आएगी। तो ये प्रॉब्लम उन्होंने फेस करी और उन्होंने मतलब कोई टेलर को या ऐसा कोई उन्होंने देखा और उन्होंने इस चीज़ को पूरा का पूरा डेवलप किया। तो जैसे ही सर प्रताप सिंह जी ने, महाराजा हिज हाइनेस सर प्रताप सिंह जी ने, जब ब्रिजेस को डेवलपमेंट किया और वो और उन्होंने जब उसको पहना और फिर मतलब अपनी जो घुड़सवारी करी या कुछ भी उन्होंने किया तो मतलब वो चीज़ और लोगों ने देखी और कहा कि वाह ये क्या चीज़ है। जैसे अभी आपके सामने कोई ऐसी अजीब सी चीज़ आ जाए तो आप उसको क्या कहेंगे कि अरे यार ये तो बहुत ही मतलब अच्छा है। जैसे कोई नया शर्ट का प्रिंट आ जाए या जैसे अभी आजकल कार्गोज जो ट्राउजर्स है वो भी काफ़ी मतलब चल रही है तो वो कस्टमाइज़ भी हम लोग करके बनाते हैं। तो मतलब ये सारी चीज़ें तो आपको लगता है कि अरे वाह ये क्या चीज़ है। तो उस टाइम भी लोगों को एकदम मतलब लगा कि अरे वाह मतलब ये क्या चीज़ है, तो उन्होंने खुद ने उसको यूज़ करके देखा। जैसे उस टाइम ब्रिटिश इंडिया कंपनी थी यहाँ पर, तो वहाँ पे आपको पता है हॉर्सेस खूब सारे होते थे, तो उन्होंने भी उस चीज़ को पहन के देखा, उन्होंने कहा वाह यार ये तो बिल्कुल ही बिल्कुल मतलब कंफर्टेबल राइड है, मतलब आप मतलब राइड करते करते इतना कंफर्टेबल लग रहा था, उनको फील हो रहा था। तो सबसे पहले जो ब्रिजेस है फिर और प्लस जो है ये चीज़ जो है ब्रिटिश इंडिया ने भी यूज़ करी। फिर उसके आगे जो उनका जो कंट्री था इंग्लैंड, वहाँ पर भी काफ़ी सारे हॉर्समैन थे, क्योंकि पहले जो कार्स वगैरह है वो सब उसका मतलब कम था। कार्स काफ़ी एक जो क्लास थी उनके पास ही होती थी, जो विंटेज कार्स जिसको हम कहते हैं। ज़्यादातर लोग जो है वो जो ये जो एनिमल्स होते हैं उनके ऊपर ही घूमा करते थे, जैसे कि आपके हॉर्स हो गया या और कोई एनिमल हो गया। तो ज़्यादा हम लोग हिस्ट्री के बारे में बात नहीं करेंगे, तो हम लोग फैशन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि फिर वो इंग्लैंड के अंदर धीरे धीरे जो है ब्रिजेस जो है वो पॉपुलर होने लगी, उसके साथ में ही ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी पॉपुलर होने लगी। तो धीरे धीरे लोगों के अंदर इसको एक तरह से राइडिंग गियर नहीं समझ के इसको एक तरह से आ, मतलब फैशन या इस तरह एक तरह से लग्जरी जो वियर है उसको इस तरह से मतलब पहनना स्टार्ट किया। तो धीरे धीरे मैन प्लस वुमेन उन्होंने भी इसको पहनना स्टार्ट किया। जी हाँ, वुमेन जो है उस टाइम हॉर्स राइडिंग करती थी, तो उन्होंने भी उस चीज़ को मतलब पहना और कहा कि मतलब ये तो बहुत ही मतलब अलग ही चीज़ है, क्योंकि इसके ऊपर हम लोग बूट्स भी पहन सकते हैं, लॉन्ग जो शूज़ होते थे, जैसे ब्रिजेस का शेप आप जैसे देख रहे हैं मेरे पीछे, नीचे से बिल्कुल ही जैसे नी से लेके फुट तक वो थोड़ा सा कॉम्पैक्ट होता है, टाइट होता है, और थाइस से जो है वो पूरा वो एरी होता है, बिल्कुल ही मतलब खुला खुला उसमें फील होता है। तो उसके ऊपर बूट्स जो है वो आराम से ईजिली वो पहन सकते थे। तो और धीरे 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 इसका जो प्रचलन है वो धीरे धीरे मूवीज़ के अंदर भी बढ़ने लगा। जैसे मैं आपको यह पिक्चर दिखा रहा हूँ, तो ये जो एक्ट्रेस है इन्होंने भी ये ब्रिजेस पहनी थी, तो यहाँ से इसको और रिकॉग्नाइजेशन मिला और धीरे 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 ये जो ब्रिजेस है काफ़ी मतलब पॉपुलर हो गई। और इसको मतलब एक तरह से किसी ने मतलब कहते हैं, मैंने भी सुना था, मतलब ये हिस्ट्री में कहीं शायद लिखा हुआ है या नहीं लिखा हुआ है, किसी ने किसी से पूछा था कि इसको आप कहोगे क्या, क्योंकि ये चीज़ तो आपने बना दी, अब इसका कोई नाम कुछ कुछ भी हो, तो जो जो Jodhpur के थे उन्होंने कहा कि ये मतलब jodhpurs है, तो उन्होंने कहा कि अच्छा हाँ ये jodhpurs है, तो फिर यहाँ से इसका नाम जो है वो jodhpurs पड़ गया। तो जो बाहर के जो लोग हैं इंडिया से बाहर के, वो इसको jodhpurs नाम से बुलाते हैं, और इंडिया के अंदर जो हम इसे ब्रिजेस भी कहते हैं, पोलो पैंट भी कहते हैं, और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो इसे कहते हैं। सो धीरे धीरे क्या हुआ, इसकी पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ने लगी। तो जो प्रिंस एल्बर्ट थे उस टाइम, तो उन्होंने विंडसर कैसल के अंदर भी जो है ब्रिजेस को पहना था, तो वहाँ से इसको और पॉपुलैरिटी मिली। तो उस टाइम भी यही चीज़ हुआ था, इन्फ्लुएंस जो था धीरे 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 मतलब वो चीज़ बढ़ता गया। अब आज के टाइम तो सोशल मीडिया है, पहले सोशल मीडिया नहीं था, तो वो चीज़ मतलब पहन के कोई बाहर निकलता तब उसकी चीज़ की तारीफ होती और देखते कि यार ये क्या अच्छी चीज़ है। तो इसी तरह से ये जो है ब्रिजेस जो है वो आगे बढ़ती गई और लोगों के अंदर और ही उसकी जो पॉपुलैरिटी है वो बढ़ती गई। सो, अब आता है हम इसकी स्टिचिंग के ऊपर। तो स्टिचिंग के अंदर भी इसकी हिस्ट्री है, मतलब जैसी ब्रिजेस पहले थी वैसी आज नहीं है, क्योंकि आज के जो यूटिलिटी है वो डिफरेंट है, आज का जो वियर है वो डिफरेंट है। बट उस ज़माने की जब इस ये एकदम हाइक पे थी, जैसे आज के ज़माने में आप देख रहे हैं जैसे जीन्स कैसे हाइक पर है, वैसे के वैसे जिस टाइम जो ब्रिजेस हाइक पर थी तब उस टाइम जो है ब्रिजेस अलग तरीके से उसकी जो है वो स्टिचिंग होती थी। जब उस टाइम रेडीमेड का ज़माना नहीं था, उस टाइम सिर्फ मेक टू ऑर्डर का ही ज़माना था। उस टाइम टेलर्स होते थे, उनके पास में लोग जाते कपड़े सिलवाते। आज तो काफ़ी सारे चेंजेस हो चुके हैं, आज तो दोनों चीज़ें हैं, जैसे हम लोग भी दोनों चीज़ें रखते हैं। तो उस टाइम जैसे ब्रिजेस जो है, उस ब्रिजेस जब आप राइडिंग, एक तरह से राइडिंग गियर था, मतलब जिस टाइम ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ था, जिस टाइम ये सिर्फ एक राइडिंग गियर था, तो उस टाइम जो है ब्रिजेस के साइड में जो नी के जो नी के जो बिल्कुल साइड में, जो पैरों के साइड में, नी के साइड में, वहाँ पर पैचेस लगते थे और वो लेदर के पैचेस लगते थे, प्योर लेदर के, ताकि जो सैडल का लेदर, जो सैडल होता है, सैडल इन the sense जब आप राइडिंग करने बैठते हो तो उसके ऊपर एक सीट होती है, वो पूरी लेदर की ही बनी हुई होती है। तो उसके ऊपर जब आप बैठते हो तो वो जो फ्रिक्शन है फैब्रिक का और जो आपका जो जो नी है उसके साइड में फ्रिक्शन होके वो फैब्रिक नहीं फटे ब्रिजेस का, तो उसके लिए जो है वहाँ पे लेदर लगा देते थे, चमड़ा लगा देते थे, ताकि वो फ्रिक्शन जो है वो लेदर टू लेदर कैंसिल हो जाए। तो तो वो चीज़ भी जो है वो स्टाइल हो गई। तो और सबसे पहले जो है स्टिचिंग का जो फीचर है मैं आपको बताऊं, सबसे पहले हैंड स्टिचिंग उसमें ज़्यादा होती थी, जैसे कि जो ब्रिजेस का जो बेल्ट है वो बनना, या जो ब्रिजेस के जो पैचेस है उसके साइड में जो जो पूरा का पूरा वो हैंड स्टिचिंग होता था, प्लस जो इसकी जो मोरी है, जो कफ्स है, वहाँ पर भी हैंड स्टिचिंग होती थी। मैं सब आपको यहाँ वीडियो में दिखा रहा हूँ, आप प्लीज़ उसे देखिए। तो ये चीज़ें होती थी। बट आज की यूटिलिटी अलग है। आज हैंड स्टिचिंग जो होती है, जो फैब्रिक्स पे, जो जैसे ट्राउज़र पे कोई कहीं हैंड स्टिचिंग होती है या कहीं पर भी होती है, तो आज उसका थोड़ा सा मतलब वो कम है। आजकल मशीन ज़्यादा आ गई, रेडीमेड का ज़माना ज़्यादा चल गया, तो उसमें पूरा मतलब कम्प्लीटली जो है ब्रिजेस मशीन से ही बनती है। बट हम लोग मेक श्योर करते हैं कि उसका उस हेरिटेज को हम लोग बचा करके रखें, तो हम लोग भी जो है वो कहीं कहीं जो हैंड स्टिचिंग जहाँ होनी चाहिए, जहाँ ओरिजिनली होनी चाहिए, वहाँ पर रखते हैं। बट हम लोग दोनों चीज़ें रखते हैं। अगर आपको पूरी हैंड स्टिचिंग पूरी तो नहीं, जैसे हैंड स्टिचिंग का भी फीचर्स अगर आपको पहनना है तो वो भी हम लोग रखते हैं, और प्लस मशीन से जो बनी हुई होती है तो वो भी हम लोग रखते हैं। तो ये हो गई इसकी जो स्टिचिंग की जो वो पूरी बात। सो अब बात करते हैं इसके फीचर्स की। जैसे आप मेरे पीछे ये देख रहे हैं व्हाइट कलर की जो ब्रिजेस है, तो काफ़ी अट्रैक्शन इसका हो रहा होगा आपके शुरू से वीडियो के अंदर की व्हाइट कलर की ब्रिजेस में मतलब क्या है। तो जो फीचर्स आते थे पहले ब्रिजेस के अंदर मैं आपको बताता हूँ। जो बेल्ट है ये पूरा का पूरा ट्राउज़र बेल्ट है, प्लस यहाँ से जो है ये पूरा का पूरा शेप आता है। तो ये जो पूरा शेप है ये आपके नी तक जाता है, और यहाँ से जो है इसके अंदर जो स्टिचिंग है वो डबल हो जाती है। डबल इन द सेंस कि मतलब पूरी जो इसकी जो स्टिचिंग है ये मतलब दो पार्ट्स के अंदर बनती है पूरी की पूरी, ये सिंगल पार्ट में नहीं बनती। जैसे ट्राउजर पूरे एक सिंगल पार्ट के अंदर बनती है, ये डबल पार्ट के अंदर बनती है क्योंकि बहुत ही ये लग्जरी वियर है और इसको बनाने के अंदर भी बहुत मेहनत जाती है। मैं मैं जो आर्टिशियंस है, जो आज के टाइम में जो ब्रिजेस बनाते हैं, उनका बहुत बहुत मतलब दिल से thanks करना चाहता हूँ कि वो इतना अच्छा वियर, इतना लग्जरी वियर जो उन्होंने मतलब बनाना जो जब से सीखा तब से वो आज तक बन रहा है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। प्लस इसका सबसे बड़ा जो की फीचर है वो है कि इसका जो ये शेप है, इसका ये शेप आज भी ट्रेडिशनल जो शेप है वही बनता है। जिसके पास में इसकी कला है ट्रेडिशनल शेप बनाने की, ये बहुत ही मतलब बहुत ही जो जानकार जो कारीगर है वो ही मतलब बना सकते हैं, जो जानकार आर्टिशन है वो ही बना सकते हैं। तो इस लग्जरी वियर का मैं आपको एक और फीचर बताता हूँ जो पहले था। पहले जो है यहाँ घुटने से लेकर के पूरा कफ तक जो है इसकी जो फिटिंग है बहुत ही टाइट होती थी, क्योंकि हॉर्स राइडिंग करते थे तो हॉर्स राइडिंग के टाइम इससे टाइट, इसीलिए तो इसे इन्वेंट किया गया था, मतलब इसीलिए तो, क्योंकि पहले तो ट्राउजर्स थी, ट्राउजर के बाद में जब ब्रिजेस आई तो ब्रिजेस को यहाँ से पूरा का पूरा आपके जो पैर के एकदम चिपका करके रख दिया ताकि उसके ऊपर बूट्स जो है वो अच्छे से आ सके, और यहाँ से भी उसकी जो फिटिंग है वो बहुत ही टाइट फिटिंग होती थी। बट आज के ज़माने में इसका जो फीचर है वो ये हो गया, क्योंकि आजकल लोगों के पास जैसे इसको मतलब पहन के जैसे वेडिंग के अंदर जाते हैं तो आपको जैसे ड्राइव करना होता है, आपकी जो नी है वो बेंड होती है, तो उसमें आपको थोड़ा सा लूज फिटिंग चाहिए, तो थोड़ा सा हल्का सा यहाँ से लूजिंग हो गई, यहाँ से पूरी की पूरी जो है वो लूजिंग हो चुकी है। मतलब ज़्यादा भी लूजिंग नहीं तो मतलब एकदम ज़्यादा लूजिंग में नहीं तो ज़्यादा टाइट भी नहीं, ताकि ब्रिजेस का शेप भी मेंटेन रहे और जो चीज़ है वो भी काफ़ी अच्छी निकल के आए। तो ये पूरे के पूरे इसके जो फीचर है वो है। प्लस इसके अंदर जो पॉकेट्स है ये क्रॉस पॉकेट्स होती है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर क्रॉस पॉकेट्स है। प्लस इसके अंदर बैक के अंदर पॉकेट्स नहीं होती है, आप देख सकते हैं बैक के अंदर बिल्कुल ही इसके अंदर पॉकेट नहीं है, क्योंकि बैक पॉकेट ठीक है, मतलब किसी को अगर चाहिए तो स्टिचिंग हो जाती है, बट ओरिजिनली यहाँ पर बैक पॉकेट नहीं होती थी, क्योंकि ये ओरिजिनली हॉर्स राइडिंग के लिए बनी होती थी, तो उसमें बैक पॉकेट का कोई चांस ही नहीं होता था, उसमें आप क्या हाथ में लोगे क्या करोगे। तो उसी हेरिटेज को संभालते हुए हम लोग भी इसको इसी तरह से बनाते हैं। प्लस यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि ये बेल्ट है, तो ये बेल्ट भी हम लोग एक शेप की तरह देते हैं, क्योंकि अभी ये फंक्शनल इतना नहीं है। अगर इसको फंक्शनल बनाना चाहे तो उसके अंदर जो नॉब है वो लगती है, प्लस यहाँ पर बेल्ट जो है वो लगता है। तो अभी ये जस्ट एक स्टाइल के लिए हमने यहाँ पर टू बटन्स लगा रखे हैं और प्लस बेल्ट का एक यहाँ पे शेप दे रखा है, तो ये हमने दोनों साइड में दे रखा है। सो अभी मैंने ले ली है हाथ में हमारी जो दूसरी ब्रिजेस है वो, तो इसे भी आप देख सकते हैं। ये सब मैं आपको फीचर्स बता रहा हूँ ब्रिजेस के, तो इसके अंदर भी आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके, इसका जो ये पान है, मतलब इसको हम लोग तो वैसे पान कहते हैं, बाकी यहाँ पर इसे आप पैच भी कह सकते हैं। तो इस पान की जो साइज़ है, इस पैच की जो साइज़ है वो मतलब इतनी ही, पहले भी इतनी ही होती थी, क्योंकि मैंने आपको बताया ना हिस्ट्री के अंदर जैसे फ्रिक्शन होता था यहाँ से, तो हॉर्स राइड हॉर्स पे मतलब बैठते थे तो वो फ्रिक्शन होता था, तो वो फ्रिक्शन मतलब ज़्यादा मतलब ज़्यादा दूरी तक वो फ्रिक्शन होता था, तो इसलिए जो है पहले जो है पैच जो है इतना लंबा आता था, तो ये पैच जो है हमने इतनी लेंथ के अंदर लिया है। बट आज के टाइम में हम लोग देखें तो हम लोग पैच को थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं, तो वो मतलब पर्सनली आपकी चॉइस है। जब हम लोग ऑर्डर्स लेते हैं तब आपसे सब कुछ पूछ के ही ये चीज़ बनाते हैं। प्लस जिसकी जो हैवी बॉडी होती है, बल्कि बॉडी होती है, तो उनके लिए हम थोड़ा सा बड़ा पैच रखते हैं, प्लस जिनकी स्लिमर बॉडी होती है उनके लिए थोड़ा सा स्लिम पैच रखते हैं। तो यहीं पर आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा यहाँ पर हैंड स्टिचिंग की हुई है, जिसे हम लोग कहते हैं बखिया भी कह सकते हैं, प्लस हैंड स्टिचिंग भी कह सकते हैं। ये आप देखिए साइड में पूरी की पूरी यहाँ पर हैंड स्टिचिंग कर रखी है ताकि ये चीज़ मतलब दिखे सामने, क्योंकि पहले भी हैंड स्टिचिंग ही होती थी। जैसे मैंने आपको बताया पहले मशीन का इतना ज़्यादा मतलब वो नहीं था, ठीक है, मशीन से ये सब चीज़ें बनती थी, पार्ट्स जुड़ते थे, बट ज़्यादा जहाँ मजबूती का जो बात आती वहाँ पर जो है वो हैंड स्टिचिंग होती थी। बट आज के टाइम में तो स्टिचिंग के अलग अलग जो तरीके हैं वो आ चुके हैं। प्लस आप यहाँ पर देख सकते हैं कफ, तो कफ के अंदर भी पूरी की पूरी हैंड स्टिचिंग है और इतना बड़ा जो कफ है वो यहाँ पर दिया हुआ है। सो, अभी तक मैंने आपको वीडियो में बताया हिस्ट्री, स्टिचिंग और इसके जो फीचर्स है वो। तो अब मैं आपको बताता हूँ स्टाइल पे, बट उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ब्रिजेस है ये ओरिजिनली Jodhpur के अंदर ही बनती है। जैसे राजस्थान का जो बेल्ट है, इस बेल्ट के अंदर ही जो इसके जो अच्छे अच्छे जो आर्टिशंस है वो है, क्योंकि बाहर आजकल रेडीमेड का ज़्यादा हो गया तो पूरी की पूरी वो रेडीमेड स्टाइल के अंदर जैसे मतलब पैंट होती है ना उसी तरह से वो बनती है। बट यहाँ पर Jodhpur के अंदर, जयपुर के अंदर या जैसे पूरे राजस्थान के अंदर अच्छे अच्छे जो आर्टिशंस है, जिनके जो पिताजी है उनके जो दादा है वो जब स्टिचिंग करते थे तो उनसे वो कला है जैसे वो निकल निकल के आई है और वो भी आज उसी तरह से ऑथेंटिक जो है वो स्टिचिंग करते हैं। तो ये चीज़ आपको जो यहीं पर ही अच्छी मिलेगी स्टिचिंग। तो हम लोग मेक श्योर करते हैं कि हम लोग भी ये चीज़ें मतलब बना कर भी रखते हैं उन आर्टिशंस से और प्लस जो है हम लोग ऑर्डर पर भी लेते हैं। सो वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताता हूँ इसकी जो है स्टाइल। तो स्टाइल के अंदर आप क्या कर सकते हैं, ब्रिजेस। तो ब्रिजेस काफ़ी लग्जरी वियर है, इसके ऊपर आप जो हंटिंग शर्ट है वो पहन सकते हैं। जैसे आप कहीं भी वेडिंग में जा रहे हैं या आप कहीं भी जैसे आपको आप मतलब अपनी जो पर्सनैलिटी है वो आपको थोड़ी सी ऑथेंटिक दिखानी है और प्लस आपको थोड़ी रजवाड़ी भी दिखानी है, तो आप हंटिंग शर्ट और ब्रिजेस जो है वो ईजिली आप पहन सकते हैं, क्योंकि हंटिंग शर्ट थोड़ा सा लाइट वेट होता है, कोट जितना उसमें मटीरियल नहीं होता है, बहुत ही लाइट वेट होता है, एक शर्ट का ही होता है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आई बटन पर मैं आपको वीडियो दे रहा हूँ और प्लस यहाँ थंबनेल के अंदर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप ये वीडियो ज़रूर ज़रूर आप देखना। उसके बाद में हंटिंग शर्ट और ब्रिजेस के बाद में आ जाता ही है आपके जैसे ब्रिजेस हो गई, ऊपर आपके शर्ट हो गया कॉलर का, और उसके ऊपर जो है आपकी जो जो कहते हैं वेस्ट जैकेट, जैसे नेहरू जैकेट या मोदी जैकेट आप कुछ भी कह सकते हैं, हम लोग उसे वेस्ट जैकेट कहते हैं कि ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो। तो ये भी एक पूरा का पूरा जैसे मैं आपको पिक दिखा रहा हूँ, ये भी एक स्टाइल है। इसके नीचे आप जो जो आपके जो शूज़ है वो आप जैसे नॉर्मल जो टेस, टेसल जो शूज़ है वो पहन सकते हैं। प्लस जैसे आजकल जो लोफर्स आते हैं वो आप पहन सकते हैं। प्लस अगर आपको पूरा ही हेरिटेज लगना है तो आप जो है जूतीज़ ये भी पहन सकते हैं। तो इसका भी लुक है जो पूरा अच्छा मतलब बहुत ही शानदार आता है। तो ये जो लग्जरी वेयर है ये आप वेडिंग वेयर के अंदर आप पहनिए, कॉकटेल्स के अंदर आप पहनिए, प्लस जैसे जो पार्टीज़ होती है उसके अंदर भी आप पहन सकते हैं कि आपको अपना रजवाड़ी लुक अगर आपको दिखाना है। काफ़ी लोग मैंने देखा है कि आजकल जो है मुस्टैश ज़्यादा रखते हैं, बियर्ड ज़्यादा रखते हैं, तो उनके ऊपर पर्सनैलिटी के ऊपर भी जो ब्रिजेस और जो हंटिंग शर्ट्स और ये सब मतलब काफ़ी अच्छे लगते हैं। प्लस जो लोग क्लीन शेव रहते हैं उनके लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ब्रिजेस पहने साथ में आप शर्ट पहने, प्लस उसके साथ में जब आप नेहरू जैकेट पहने तो उसे आप ओपन रखें। तो ये मेरी तरफ से बोनस है, क्योंकि इसका एक बहुत ही अच्छी मतलब साइकोलॉजिकल थ्योरी है, वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप प्लीज़ मेरे को कमेंट के अंदर ज़रूर आप पूछिएगा। उसके बाद में आप जो है ब्रिजेस को आप पहन सकते हैं हंटिंग कोट के साथ में। जी हाँ, हंटिंग कोट भी एक तरह से बंद गले का जोधपुरी कोट होता है, बट उसके अंदर जो है वो फोर पॉकेट्स होती है। फोर पॉकेट्स या टू पॉकेट्स आप लगा सकते हैं, या जो शोल्डर के फ्लैप्स है वो अगर आप कहेंगे तो इसके लिए पूरा मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। बट मैं सोच रहा हूँ कि वो जो हमारी जो सूट्स की जो सीरीज़ आएगी आगे आने वाले, ओह मैंने आपको कह ही दिया क्या <laughs> तो बिल्कुल ही ऐसा लगता है जैसे आप मेरे सामने खड़े और मैं आपके सामने एज ए फ्रेंड मैं आपसे जो है वो बात कर रहा हूँ। तो हमारी मेंस वेयर के बारे में, जो सूट्स के बारे में जो सीरीज़ है वो भी आने वाली है, उसमें आपको सब कुछ बताऊंगा कि फैब्रिक्स क्या होते हैं, ब्लेजर क्या होता है, बंद गला क्या होता है, जोधपुरी क्या, थ्री पीस क्या, सब चीज़ मतलब ऑल इन पूरा का पूरा। तो ये जो चैनल है इसको आप प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करे हुए रखना, क्योंकि मेंस वेयर के बारे में मैं आपको ऐसी ऐसी चीज़ें बताऊंगा। प्लस हमारे स्टोर के अंदर भी काफ़ी सारे जो कलेक्शंस है वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि हम लोग बहुत ही सेलेक्टिव चीज़ें लेके आते हैं, हम लोग पूरा भरते नहीं हैं, बहुत ही सेलेक्टिव चीज़ें लेके आते हैं, सेलेक्टिव प्रिंट्स लेके आते हैं, ताकि वो हर तरह की पर्सनैलिटी के ऊपर जो है वो उसे स्टाइल हो सके। तो फैशन तो यही है, आपको किस इवेंट में जाना है, आपको किस तरह से किसके सामने कैसा प्रेजेंट होना है, इसी को ही फैशन कहते हैं। फैशन का मतलब और कुछ नहीं है। तो ये फैशन का मीनिंग है मेरे हिसाब से, the baalams के हिसाब से। <laughs> तो वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं, जैसे कि हंटिंग जो कोट हो गया वो हो गया, प्लस जो है उसके साथ में आप जो है इस तरह के ब्लेजर को भी आप पहन सकते हैं। तो ब्लेजर एक बहुत ही कैजुअल वेयर है, बहुत ही मतलब अच्छा वेयर है, जो सामने से ओपन रहते हैं और यहाँ पर दो बटन्स होते हैं, और इसको आप शर्ट के साथ भी कैरी कर सकते हैं। प्लस ब्रिजेस के ऊपर टी शर्ट पहन के ब्लेजर, ये भी आप जो है वो स्टाइलिंग ईजिली मतलब कर सकते हैं। और प्लस यहाँ पर आप एक स्कार्फ भी लगा सकते हैं ताकि आपका जो जो लुक है वो काफ़ी एनहेंस हो, प्लस आपका जो बॉडी है वो थोड़ी सी अपर लगे, मतलब थोड़ी सी अगर आपकी हाइट कम है तो और अगर आप स्कार्फ लगाते हैं तो आपका पूरा लुक जो है वो एलिवेटेड लुक लगता है। सो वीडियो के अगर इस लेंथ तक अगर आप आ चुके हो तो मैं आपको दिखाता हूँ जो मैंने आपको हिस्ट्री बताई थी। तो जैसे ये हमारी ये कैमल ब्रिजेस है, इसके अंदर मैंने जो इसके जो पैचेस हैं उसका हमने पूरा का पूरा इसमें लुक दिया है। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे इस ब्रिजेस को मैं ओपन करता हूँ, सॉरी ये पूरी पैक्ड हुई हुई है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इसके जो पैचेस है ये हमने इस तरह से बनाए हुए हैं। ये देखिए, तो ये इसके अंदर आपको पूरे के पूरे इसके जो पैच है वो दिख रहे हैं। ब्रिजेस का जो मेन लुक है वो इसके पैचेस से ही आता है, और जो इसका जो शेप आता है साइड का, हालांकि सारे एलिमेंट्स के साथ में इसका शेप आता है, बट इस ब्रिजेस में आप देख सकते हैं ये कॉटराइज का फैब्रिक हमने लगाया है पैच पे। तो पूरा ये जो पैच है ये हमने बनाया है, और this is all machine work, ये पूरा का पूरा मशीन वर्क है, तब आपको ज़्यादा यहाँ पर फिनिशिंग दिख रही है। तो पहले जो फिनिशिंग है वो ज़्यादा होती नहीं थी क्योंकि हाथ से स्टिचिंग होता था और फिनिशिंग उसके अंदर मतलब आती थी, बट इतनी फिनिशिंग नहीं आती थी क्योंकि यहाँ पर वो डॉट डॉट्स पूरे विजिबल होते। अब आ चुके हैं हम लोग ब्रिजेस के अंदर, हम लोग फैब्रिक कैसा यूज़ करें। आपने स्टाइल बता दी, हिस्ट्री बता दी, फीचर्स बता दिए, स्टिचिंग्स बता दी, <laughs> पर इसके अंदर जो फैब्रिक है, क्योंकि सबसे मेन तो वही है, रॉ मटेरियल तो वही है। तो जो आपको मैं बताता हूँ, जो फैब्रिक है ब्रिजेस का, वो उसकी जो थिकनेस है वो थोड़ी सी होनी चाहिए। मतलब एक तरह से फॉर्मल जो ट्राउजर्स बनती है बिल्कुल ही पतले फैब्रिक की जिसमें पॉलिस्टर होता है, तो वो फैब्रिक आप बिल्कुल मत लीजिए, क्योंकि उसके अंदर ये जो शेप है, ये जो शेप आ रहा है यहाँ पर, जैसे ये कर्व आ रहा है, तो ये जो शेप है ये बिल्कुल ही आपका दिखना चाहिए। जैसे कि मैं आपको इस ब्राउन वाले ब्रिजेस के अंदर बताता हूँ, जैसे कि ये जो शेप है ये पूरा का पूरा शेप दिखता है जब फैब्रिक की थिकनेस थोड़ी सी ज़्यादा होती है। ज़्यादा मतलब इतनी भी ज़्यादा नहीं कि आप बहुत ही ज़्यादा ले लें, मतलब एक मीडियम की जो थिकनेस होती है, एक नॉर्मल जो ट्राउज़र का जो फैब्रिक होता है, जैसे कि ट्विल फैब्रिक होता है, प्लस आपका जो जो जैसे जैसे जिसमें डोबी फैब्रिक होता है जिसके अंदर थोड़े से दाने होते हैं, उस तरह के फैब्रिक होते हैं। तो जिसकी थिकनेस रहती है जो फैब्रिक थोड़े से कड़क भी रहते हैं। जैसे ये आप देखिए ना, ये कितने टाइम से इस वाइट वाले ब्रिजेस के पीछे ये लगी हुई है, बट इसका शेप अभी तक ऐसा का ऐसा है। तो अभी अगर नॉर्मल फैब्रिक होता, पतला फैब्रिक, तो उसके अंदर भी ये, तो मैं काफ़ी लोगों को देखता हूँ शर्ट फैब्रिक के अंदर भी लोग ब्रिजेस बना लेते हैं। तो ये बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि उसका जो प्रॉपर शेप है उसमें मतलब स्टिचिंग भले ही आप कैसे भी ऑथेंटिक करा लो, क्योंकि पर वो शेप आएगा नहीं, ये आप देख सकते हैं। अब जैसे आप देखते हैं, जैसे ब्रिजेस अगर आपने मोटे फैब्रिक में बनाई, प्लस उससे आप पहन के एक ही पोजीशन में आप खड़े रहेंगे, तभी वो शेप जो है वो यहाँ से बना हुआ रहेगा, क्योंकि अंदर कोई लकड़ी या कुछ तो डाल नहीं रहे हैं ताकि कि वो नीचे गिर जाए। मतलब आप जैसे जैसे मूव करेंगे, जैसे जैसे आप हिलेंगे डुलेंगे, लोगों से मिलेंगे, हैंडशेक्स करेंगे, गले मिलेंगे, कुछ भी करेंगे, तो उसका जो शेप है वो अपने आप ही नीच मतलब बिखरता रहेगा और प्लस वो बनता रहेगा। तो उसमें आप मेक श्योर कर सकते हैं कि जो ये जो कर्व वाला शेप आ रहा है इसे आप ऐसे खींच के रखें ताकि वो पूरा वो बना हुआ रहे। तो ये भी एक इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि लग्जरी वियर है, इसको बहुत ही मेंटेन आपको करना पड़ेगा आपकी स्टाइल के अंदर। बट ये पहनने के बाद में इसका लुक जो है वो बहुत ही शानदार आता है, प्लस बहुत ही रजवाड़ी लुक आता है और बहुत ही इसका लुक जो है वो रॉयल आता है। सो ब्रिजेस के अंदर ज़्यादातर जो है ब्लैक कलर जो है वो ज़्यादा इन है, black colour, brown colour, plus आपका बेज कलर, प्लस आपका ग्रेइश कलर, जैसे मेटेलिक ग्रे कलर मैंने आपके यहाँ लगा रखा है। तो ये कलर्स जो है वो पहले ज़्यादा चलते थे, पहले मतलब इन द सेंस आज से पाँच साल, छः साल, दस साल पहले। बट आज के टाइम जैसे जैसे चीनोस के, जैसे जैसे ट्राउजर्स के नए नए कलर्स आ रहे हैं, जैसे इलायची कलर हो गया, बर्गंडी कलर हो गया, मरून हो गया, प्लस जैसे वाइट भी है, वाइट भी काफ़ी इन है, या और भी काफ़ी सारे कलर्स जो आते हैं, पर्ल वाइट हो गया या क्रीमिश हो गया, ये सारे के सारे कलर्स आजकल जो ट्राउजर्स में चले हैं, उन ट्राउजर्स के अंदर भी आप जो है ब्रिजेस बना सकते हैं। प्लस वो कॉम्बिनेशन पे डिपेंड करता है कि पूरी पर्सनैलिटी कैसे आपको एनहेंस करनी है। सो, जैसे जैसे अपना इंडिया जैसे जैसे ग्रो हो रहा है, वैसे वैसे जो है वो यहाँ पर मेंस फैशन का भी काफ़ी बोलबाला है। पहले मेंस अपने वियर में इतना ध्यान नहीं देते थे, आपको पता होगा, विमेंस तो शुरू से ही देती है, बट मेन जो है वो शुरू से ध्यान नहीं देते थे। तो जैसे जैसे अपनी अपना इंडिया जो है ग्रो कर रहे हैं, वैसे वैसे जो है वो फैशन के ऊपर मेंस काफ़ी ध्यान दे रहे हैं। मैं ये ऑब्जर्व करता हूँ, जो हमारे स्टोर पे भी क्लाइंट्स आते हैं काफ़ी कीन होते हैं चीज़ें जानकारी मतलब लेने के लिए, प्लस उनकी पर्सनैलिटी पे क्या सूट करेगा, क्योंकि आजकल लॉजिकल फैशन भी ज़्यादा चली है। जैसे आप देख रहे हैं ना, जैसे अगर किसी आपने किसी को भी देख लिया कुछ भी चीज़ पहने हुए, तो आप मतलब ये थिंकिंग अब आ चुकी है कि यार ये चीज़ मुझ पे अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी, है ना। तो ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है। देखिए आप वीडियो के इस छोर तक अगर आ गए हैं तो मतलब आपको काफ़ी सारी चीज़ें मैं ऐसी ऐसी बोलता हूँ, ऐसी ऐसी निकाल के बोलता हूँ, तो वीडियो में आप पूरा अगर जुड़ा हुआ रहते हैं तभी आपको वो चीज़ पूरी की पूरी समझ में आती है। तो मतलब एक तरह से क्वालिटी कंटेंट ही है जो मैं आपको यूट्यूब के थ्रू आपको मैं दे रहा हूँ। तो बैक टू द पॉइंट, <laughs> <laughs> तो मतलब ऐसा है कि आ, मतलब काफ़ी कीन होते हैं जानने के लिए कि क्या अच्छा लगेगा। पर लॉजिकल फैशन जो है वो यही है कि यार ये चीज़ मुझ पे अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी, तो उसमें जो है वो रोल आ जाता है हम जैसे डिज़ाइनर ब्रांड का। तो हम लोग पूरा उन्हें बताते हैं क्या है, चीज़ है, कैसी है। प्लस हम लोग रेडी के अंदर भी ऐसी ही चीज़ें रखते हैं जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है और हर चीज़ हर बॉडी शेप और हर स्किन टोन पे वो अच्छी लगती है, क्योंकि एक तरह से डिज़ाइनर ब्रांड है हम, तो हमारा एक तरह से पूरा का पूरा मतलब ये ड्यूटी है, ये कर्तव्य है हमारा कि हम लोग ऐसी चीज़ें रखें जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड हो। प्लस अगर आपको अपनी पर्सनैलिटी को और ग्रूम करना है और उसको अच्छी लगाना है तो आप जो है वो पर्सनल जो गाइडेंस है वो आप ले सकते हैं। प्लस जो हमारा कटियू प्रोग्राम है उसके अंदर आप जुड़ सकते हैं, मेड टू मेजर का जो प्रोग्राम है तो उसके अंदर और आप अपने पसंद की चीज़ें बनवा सकते हैं। सो मेंस फैशन के अंदर ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ऐसे काफ़ी सारे फैब्रिक्स है, ऐसे काफ़ी सारी एसेसरीज़ है जो अभी काफ़ी ट्रेंड के अंदर है। बट एक क्लासिक जो चीज़ अगर आप अपने आप को अडॉप्ट करते हैं तो आपका जो लुक है वो काफ़ी एनहेंस होता है, प्लस आपकी जो पर्सनैलिटी वो काफ़ी अच्छी निकल के आती है, प्लस आपको काफ़ी सारे क्लैपिंग्स मिलती है, प्लस आपको काफ़ी सारे गुडविल्स मिलते हैं। तो ये चीज़ें हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें मैटर करती है। प्लस इस चैनल को आप ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस चैनल में इतना वैल्यूएबल कंटेंट मैं आपको आगे देने वाला हूँ। प्लस आप अगर इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे पीछे की वीडियोज़ आप जो है वो ज़रूर देखें। जो मेंसवेयर सेगमेंट इन इंडिया की जो सीरीज़ है मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, ये आप ज़रूर देखें, क्योंकि इसके अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें मैंने आपको बताई है कि क्या चीज़ क्या होती है, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं कि फॉर्मल शर्ट होता क्या है, फॉर्मल ट्राउज़र होती क्या है। बस हाँ ये प्लेन जैसा ट्राउज़र दिख रहा है, अरे उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें होती है जो आर्टिस्ट ने बनाया है, उसकी काफ़ी सारी मेहनत होती है। प्लस उसके अंदर जो स्टाइलिंग है, किस पे क्या अच्छा लगेगा क्या नहीं लगेगा, ये सारी की सारी चीज़ें होती है। तो ये सब चीज़ें बहुत ही मैटर करती है। देखिए वुमेंस तो इन सब चीज़ों में ध्यान देती है, मैं आपको सीक्रेट बात बता रहा हूँ, बहुत इन चीज़ों में ध्यान देती है कि उनकी कुर्ती के नीचे लेगिंग कौन से कलर की अच्छी लग रही है, प्लस उसके साथ में एसेसरी कौन सी जाएगी, प्लस उसके साथ में पायल कौन से कलर का होगा, उसमें नगीने का कलर जो है वो क्या होगा। तो इतनी इतनी चीज़ें जब वुमेंस ध्यान दे सकती है तो हम मेंस क्यों नहीं दे सकते। तो इसी चीज़ के लिए ही तो the baalams को हमने स्टार्ट किया था। एक डिज़ाइनर ब्रांड है ये, और ये मतलब बिल्कुल ही ऐसी ब्रांड है जिसे हम लोग आगे ले जाना चाहते हैं। आगे काफ़ी सारे हम लोग मतलब स्टोर्स भी ओपन करना चाहते हैं, बट आपका सपोर्ट रहेगा, आपका सब कुछ साथ रहेगा तो हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें नई नई भी करेंगे। तो यहाँ Jodhpur में बैठे हुए कल्चर, ट्रेडिशन और हेरिटेज को जोड़ते हुए हम लोग आपके लिए वीडियोस बनाते हैं। ये वीडियोस आपको कैसे लगते हैं प्लीज़ आप हमें ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करेंगे। और प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करना, मैं आपको हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इंडिया ग्रो हो रहा है, इंडिया के साथ इंडिया के मेंस भी ग्रो हो रहे हैं, प्लस बिजनेसेस भी काफ़ी सारे खुल रहे हैं। कोई जो एंटरप्रेन्योर अपनी जर्नी कर रहे हैं, कोई क्या कर रहे हैं, तो उनके लिए फैशन का जो काम है वो पूरा हम जो है हम आपको पूरा बता रहे हैं कैसे है क्या है। तो ये सब चीज़ें हैं। तो इसके बारे में चैनल को प्लीज़ आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करें कि आपको जो ये वीडियो है ब्रिजेस का वो कैसा लगा। और हंटिंग शर्ट का भी वीडियो आप ज़रूर देखना, मैंने आपको थंबनेल दे दिया है, हालांकि मैं सब मन से बोलता हूँ जैसे कि आप मेरे सामने ही खड़े हैं। <laughs> सो मिलता हूँ आपसे इसी तरह से नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए नमस्कार।